नमस्कार, हेल्दी टी सीरीज़ में आज जो टी की रेसिपी लेकर आई हूँ वो है butterfly pea flower tea, यानी कि अपराजिता के फूल की चाय, जिसे blue tea के नाम से भी जाना जाता है। ये टी आपके तनाव को तो कम करती है, साथ ही साथ आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करती है और आपके ब्रेन के हेल्थ को अच्छा रखती है। तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन बटन को दबा दें ताकि आप आने वाले समय में मेरे ऐसे हेल्दी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देख सकें। blue tea बनाने के लिए मैंने यहाँ पर अपराजिता के फूलों को लिया है। तो इनकी क्वांटिटी मैंने सात से आठ ली है। इन्हें अच्छे से धो लिया है, पानी निकाल लिया है। इन फूलों के पीछे जो हरी डंडी होती है उन्हें इस तरह से निकाल लिया है। तो इस तरह से हम सारे फूलों की डंडियों को निकाल लेंगे। इस टी की रेसिपी दो व्यक्तियों के लिए है। तो मैंने सबसे पहले पैन में दो कप पानी लिया है। इसमें मैंने दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा, थोड़ा सा लेमन ग्रास, आधा चौथाई चम्मच कसा हुआ अदरक और पाँच से सात नींबू के पत्तों को मैंने इसमें ऐड किया है। नींबू के पत्ते ऑप्शनल हैं। तो पाँच मिनट तक हमें इस चाय को अच्छे से उबालना है। जब पाँच मिनट बाद चाय अच्छे से उबल जाए तब हम इसमें अपराजिता के फूलों को ऐड करेंगे। ध्यान रहे, फूल डालने के बाद हमें इसे ज़्यादा देर तक नहीं उबालना है, बस हमें एक उबाल आने देना है। जैसे ही एक उबाल आ जाए अच्छे से, हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और पाँच मिनट तक हम इस टी को ढक कर रखेंगे। तो blue tea बनकर हमारे यहाँ पर तैयार है। अब हम इसे छान लेंगे। तो काफ़ी एक एनर्जी रिचार्जिंग ये टी होती है। अगर आपके पास फ्रेश फ्लावर अवेलेबल ना हो तो आप ऑनलाइन ड्राई फ्लावर को परचेज़ कर सकते हैं। इस टी को जो लेने का सही समय होता है वो ब्रेकफास्ट के बाद। तो ब्रेकफास्ट के 30 मिनट बाद आप इस टी को ट्राई कर सकते हैं। और अगर अक्सर आप तनाव या स्ट्रेस में रहते हैं तो रात को सोने से पहले आप इस टी को ज़रूर ट्राई कीजिए। तो अब मैंने यहाँ पर लेमन के कुछ ड्रॉप्स इस टी में ऐड किए हैं। तो देखिए, जैसे ही मैंने यहाँ पर लेमन के कुछ ड्रॉप्स इस टी में ऐड किए तो इस टी का जो कलर है वो एकदम चेंज हो गया। ये ब्लू से पर्पल टी में कन्वर्ट हो गई। इस टी को एंटीऑक्सीडेंट और anti inflammatory भी कहा जाता है, क्योंकि ये चाय आपके शरीर में सूजन व दर्द को कम करने में फ़ायदा करती है। blue tea की रिसर्च ये बताती है कि ये blue tea आपके तनाव को कम करने में बहुत मदद करती है, साथ ही साथ आपकी मूड स्विंग को ठीक करती है और आपके मेंटल हेल्थ को बूस्ट करती है। Thyroid, BP, diabetes, weight loss और हर डिजीज़ में भी काफ़ी फ़ायदा करती है। ये चाय कैंसर के सेल्स से फाइट करने में मदद करती है। ये चाय आपके विशुद्धि चक्र यानी कि आपके throat chakra को हील करती है। अपराजिता के फूल को एक नेचुरल फूड कलर के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो आप भी इस टी को ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। Thanks for watching my video. Till then, bye bye.